जय हिंद दोस्तों, मैं डी के शर्मा, फाउंडर और चेयरमैन BiowellOrganic. आज मैं आया हूँ हमारे हरदोई डिस्ट्रिक्ट के हरपालपुर तहसील पड़ती है। तहसील कौन सी पड़ती?
सवाईपुर
सवायजपुर पड़ती है। और हरपालपुर का कौन सा गांव हुआ ये?
लमका।
लमकन गांव में हमारे केंद्र धारक हैं जितेंद्र सिंह जी, इनके यहाँ मैं आया हुआ हूँ और आज जानेंगे इनका फीडबैक की संस्था के साथ पिछले ये छः महीने से जुड़े हुए हैं, क्या है इनके इनकी राय और क्या कहना चाहते हैं आप लोगों से। तो सबसे पहला सवाल मेरा ये है जितेंद्र सिंह जी कि जिस तरह से पिछले 40-50 साल से 60 साल से बहुत अधिक मात्रा में रासायनिक खादों और दवाइयों का इस्तेमाल होता चला जा रहा है, एक तरफ संस्था बायोवेल, भारत सरकार और केंद्र सरकार अब जैविक खेती के लिए पूरी पुरजोर कोशिश कर रही है कि जैविक खेती की स्थापना हो सके, तो इन दोनों की लड़ाइयों में आपको क्या लगता है, रासायनिक खेती जीतेगी या जैविक खेती जीतेगी?
जैविक जीतेगी।
जैविक जीतेगी। ऐसा क्यों लगता है आपको जैविक जीतेगी?
अच्छा काम कर रही हैं दवाइयाँ।
हाँ। जैविक खेती के क्या क्या लाभ हैं आपके हिसाब से?
किल्ला बढ़ाती है और पौधा मोटापन होता है।
अच्छा।
हाँ कीड़ा भी कम लगता है।
और आम जनमानस के लिए क्या क्या लाभ हैं?
बीमारी कम बढ़ती है।
अच्छा।
हाँ।
ठीक है, अगला सवाल मेरा यह है कि जो संस्था की कार्यशैली है, जैसे आपने जैविक कृषि केंद्र लिया हुआ है, दिसंबर महीने में लिया हुआ है आपने, लगभग छः महीने कंप्लीट हो चुके हैं। जो संस्था की कार्यशैली है, जिस तरह से गांव ग्राम पंचायत स्तर पर जैविक कृषि केंद्र खोले जा रहे हैं, किसान गोष्ठियों के माध्यम से, सॉइल टेस्टिंग के माध्यम से, जो ओएफसी काम कर रहे हैं उनके माध्यम से घर घर जाके कार्ड बनाए जा रहे हैं, एक अच्छा सप्लाई सिस्टम और जागरूकता अभियान बड़े स्तर पर चलाया जा रहा है, इसकी जो संस्था की कार्यशैली है उस कार्यशैली से आप संतुष्ट हैं?
जी।
जी।
संतुष्ट हैं।
संतुष्ट।
आपका क्या कहना है? ये हैं आयुष जी और ये जितेंद्र जी के सुपुत्र हैं, ये भी हमारे सेंटर पे लगातार सेवाएं देते रहते हैं। तो आपका क्या कहना है कि जिस तरह से कार्यविधि चल रही है संस्था की, जो कार्यशैली है, उससे आप संतुष्ट हैं?
जी, हम आप संतुष्ट हैं।
अच्छा, इसके प्रोडक्ट के बारे में आपने अपने खेतों में, पड़ोसियों के, अपने रिश्तेदारों के और बहुत सारे और किसानों के खेतों में लगवाया होगा ज़रूर। गेहूं से आपने शुरुआत करी है, तो इन ये जो उत्पाद हैं, जो जड़ से लेकर के और फसल पकने तक सारे उत्पाद आते हैं, इनके बारे में आपके क्या राय है?
अच्छा है।
अच्छे हैं
जी।
अच्छे है।
रिजल्ट बढ़िया है, जो भी किसान लेके गए हैं उनका क्या कहना है?
बढ़िया है।
उनका कहना है अच्छा है, अच्छा काम करता है।
अच्छा काम करता है। अच्छा, इन उत्पादों को लगाने से जो तुलनात्मक रूप से बात करें कि जो केमिकल लगा रहे हैं और कुछ लोगों ने हमारे उत्पाद लगाए हैं, उनकी अपेक्षा उत्पादन जो फाइनल हुआ है वो हमारे प्रोडक्ट से ज़्यादा हुआ है कि उनके प्रोडक्ट से ज़्यादा हुआ है?
अपने जैविक का।
जैविक से उत्पादन उनका ज़्यादा हुआ है। इसका मतलब हुआ अगर 10 परसेंट बीस परसेंट भी उत्पादन बढ़ गया तो इसका मतलब यह हुआ कि जो लागत जा रही है वो उत्पादन बढ़ने से हमारी कवर हो जाएगी और जो अभी तक लागत लगी है वो लागत शून्य हो जाएगी।
जी।
अगला सवाल मेरा यह है कि जो सेल्स टीम काम कर रही है, ऑर्गेनिक फार्मिंग कंसल्टेंट, जैसे हमारे साथ भी अभी कुछ सेल्स टीम यहाँ पर है, इनकी जो कार्यशैली है, ये जो आपको सपोर्ट करते हैं, आपको सहयोग करते हैं, उससे आप संतुष्ट हैं क्या? आप बताओ आयुष।
जी, हम संतुष्ट हैं।
संतुष्ट हैं आप?
जी।
ठीक है, एक सवाल ये है कि मेरा आप अपने केंद्र को, सेल को अच्छा करने के लिए, जैसे आपने कहा सेल हमारी अच्छी हो रही है, सेल को अच्छा करने के लिए क्या क्या प्रयास करते हैं?
गाँव में और लोगों से मिलना है आस पड़ोस से उनको जानकारी देनी है जैविक के बारे में। जी।
ये आप करते हैं?
जी।
आप भी करते हैं काम?
हाँ।
मतलब गांव में लोगों से जाके उनसे मिलते हैं?
गाँव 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 में जाकर मिलते हैं उन लोगों को।
घर घर जाके मिलते हैं लोगों से?
घर घर।
अनजान लोगों से ही मिलते हैं?
अनजान लोग।
अच्छा, बहुत सही। आपका कहना है कि हम सिर्फ केंद्र पर नहीं बैठे रहते, बल्कि घर घर जाके, गांव-गांव जाके लोगों से मिलते हैं, उनको जैविक खेती के बारे में जागरूक करते हैं। एक सवाल मेरा ये है कि बहुत सारे कृषि केंद्र धारक हैं, उनको लगता है कि भी वो उन्होंने शटर उठाया, सुबह आके बैठ गए नौ बजे दस बजे, शाम को उठते हैं, कहते हैं ग्राहक हमारे पास आ नहीं रहे हैं, सेल हमारी हो नहीं रही है, इसमें संस्था हमारी मदद करनी चाहिए। तो आप क्या कहना चाहेंगे उन केंद्र धारकों को क्या क्या काम करना चाहिए ताकि उनकी सेल अच्छी हो सके? आप बताओ आयुष।
सभी लोग को अच्छी तरीके से समझाना चाहिए कि हमारा प्रोडक्ट ऐसा है एक बार यूज़ करो फिर उसको बाद बताओ कि कोई दिक्कत हो हमको परेशानी बताइए। जी।
लोगों से रिश्ते बनाएं और उनसे बार बार कहें कि भाई प्रोडक्ट इस्तेमाल करो, कोई दिक्कत परेशानी हो तो हमें उसके बारे में बताइए। जो आसपास के आपके किसान हैं जो अभी तक आपके साथ नहीं जुड़े हैं, अभी तक उन्होंने जैविक खेती नहीं अपनाई है, उनको आयुष क्या मैसेज देना चाहते हैं आप?
उनकी मैसेज करना उन लोगों को जाके मिलेंगे आज से कल तक उनको आगे जानकारी देंगे।
नहीं, इस वीडियो के माध्यम से उनसे क्या अपील करना चाहते हैं कि जैविक खेती अपनाएं? आप अपील कर सकते हैं सामने कैमरे पे, ये वीडियो हो सकता है कि वेबसाइट पर जाए, उनसे क्या अपील करना चाहेंगे?
मेरी तरफ़ से लोग सभी भाइयों जैविक का प्रोडक्ट यूज़ करें। जी हाँ।
क्या क्या फ़ायदे होने वाले हैं जैविक उत्पादन?
जैविक से बीमारी कम होगी और बड़ा उत्पादन ज़्यादा होगा। जी।
तो आपका कहना है कि बीमारियां कम होंगी, उत्पादन ज़्यादा होगा। और सभी मैं दर्शकों को बताना चाहता हूं कि जैविक अपनाने से पहले हमारे साथ जो ग्राहक है यानी हमारा किसान है, उसके पास तीन मूलभूत समस्याएं हैं। सबसे पहले ये, लगातार केमिकल के इस्तेमाल से लागत लगातार बढ़ती जा रही है, उत्पादन घटता जा रहा है और जो उत्पादन मिल रहा है उसका सही दाम नहीं मिल रहा है मार्केट के अंदर। ये तीनों ही समस्याओं का अगर जलमूल से समाधान चाहते हैं तो उनको जैविक अपनाना पड़ेगा, जिसमें लागत कम होती है, उत्पादन बढ़ता है और जो उत्पादन निकलता है उसका सही दाम मिलता है। तो आप हैं जितेंद्र सिंह जी, हमारे जैविक कृषि केंद्र धारक। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका, थैंक यू सो मच. जय बाइबल, जय हिंद।